नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama TV पे। मैं पूनम आपके बाबा सिद्दीकी के मर्डर के छह दिन बाद एक्टर सलमान खान को जान से मारने की धमकी मिली है। यह धमकी मुंबई ट्रैफिक कंट्रोल रूम को व्हाट्सएप मैसेज के जरिए भेजी गई है। धमकाने वाले ने खुद को लॉरेंस गैंग का मेंबर बताया है। मुंबई पुलिस के मुताबिक धमकी भरे मैसेज में लिखा था, इसे हल्के में मत लीजिए। सलमान खान को जिंदा रहना है और उसे लॉरेंस से दुश्मनी खत्म करनी है तो उसे पांच करोड़ रुपए देने होंगे। अगर पैसे नहीं दिए गए तो सलमान खान का हाल बाबा सिद्दीकी से भी बुरा होगा। मुंबई पुलिस मैसेज भेजने वाले को ट्रैक करने में जुटी है। सलमान के करीबी और एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की बारह अक्टूबर को हत्या कर दी गई थी। इसके बाद सलमान की सुरक्षा बढ़ाई गई थी। सलमान खान के करीबी और एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी बेटे जिशान के दफ्तर के बाहर निकले थे, तभी उन पर छह गोलियां चलाई गई। दो गोली सिद्दीकी के पेट और एक सीने पर लगी। उन्हें तुरंत लीलावती अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां रात करीब साढ़े ग्यारह बजे उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। इस हमले की जिम्मेदारी लॉरेंस गैंग ने ली। लॉरेंस गैंग में ऐसे शूटर्स भी हैं जो एक साथ किसी क्राइम में शामिल होते हैं, लेकिन एक दूसरे को जानते नहीं हैं। ये लोग किसी के जरिए खास जगह मिलते हैं, फिर टारगेट पूरा करते हैं। अगर कोई शूटर पकड़ा भी जाता है तो वो दूसरे के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बता पाता। क्राइम के लिए फंडिंग की प्लानिंग लॉरेंस, गोल्डी बराड़, जग्गू भगवानपुरिया और डरमन सिंह उर्फ डरमनजोत कहलवा करते हैं। शुरुआत में गैंग पंजाब में ही एक्टिव थी। इसके बाद गैंगस्टर आनंदपाल की मदद से राजस्थान में एक्टिव हुई। धीरे धीरे नॉर्थ india के दूसरे राज्यों में बढ़ती चली गई। अभी लॉरेंस जेल में रहते हुए सेफ तरीके से गैंग चला रहे हैं। यही वजह है कि वो जेल से बाहर नहीं आना चाहता। उसने जमानत के लिए अप्लाई भी नहीं किया है। भारत में फिरौती से मिले पैसे कनाडा, अमेरिका, दुबई, थाईलैंड और ऑस्ट्रेलिया भेजता है। ये पैसा वहां मौजूद फैमिली और गैंग मेंबर्स को मिलता है। एक रिपोर्ट के अनुसार लॉरेंस अभी चार मामलों में दोषी करार दिया गया है। दुश्मन गैंग से इनकी लड़ाई चलती रहती है। गैंग उन पर हावी होती तो उसके मेंबर्स खुद लॉरेंस से जुड़ जाते। इस तरह नेटवर्क चेन बढ़ता जाता है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि लॉरेंस का नेटवर्क जेल के अंदर रहते हुए ज्यादा मजबूत हुआ है। जेल में रहते हुए उसकी दूसरे गैंगस्टर से दोस्ती हुई। फिर इनके गुर्गों ने आपस में मिलकर जेल के बाहर नेटवर्क मजबूत किया। उसी नेटवर्क से फिरौती और टारगेट किलिंग करने लगे। लॉरेंस की फंडिंग पर सीनियर जर्नलिस्ट आलोक वर्मा बताते हैं, वसूली इस गैंग का सबसे बड़ा हथियार है। इससे गैंग करोड़ रुपए कमाती है। ये अब ड्रग्स कारोबार से भी जुड़े हैं। पाकिस्तान से ड्रग्स की सप्लाई पंजाब और दूसरे राज्यों में कराने का सिंडिकेट भी चल रहा है। ये लोग पाकिस्तान से आई ड्रग्स बेचकर पैसा कमाते हैं। वो पैसा पाकिस्तान भेजकर हथियार मंगवाते हैं।
पाकिस्तान के रास्ते पंजाब में विदेशी और आधुनिक हथियारों का ये गैंग इस्तेमाल करती है। ये हम सिद्धू मूसेवाला मर्डर में देख चुके हैं। इसमें विदेशी हथियारों का इस्तेमाल हुआ था।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।